आज की इस वीडियो में मैं नुसरत बरुचा के फिर्म जनहित में जारी को एक्स्प्रेन करने जा रहा हूँ ये मूवी समाज के उस मुद्दे को उठाती है जिसके बारे में आज भी आजाद हिंदुस्तान में लोग बात करने से कतराते हैं और वो मुद्दा है कॉंडम बात करें इस मूवी की IMDb रेटिंग की तो इस मूवी को 7.2 आउट अफ 10 की रेटिंग मिली हुई है मूवी की स्टार्टिंग में हमें हमारी लीड कास्ट नसुरत बरुचा यानि की मनुकामना त्रिपाठी को दिखाय जाता है जिसके घर वाले उसकी साधी करने के पीछे पड़े होते हैं इस वज़े से वो उसे एक महिने का समय देती है और अगर इस एक महिने में उसे नौकरी मिल जाती है तो ठीक है वरना वो उसकी साधी करवा देंगी मम्मी से साधी की डेडलाइन मिल जाने की वज़े से मनुकामना याने की मन्नु हर जगे कमप्रीस में इंटर्व्यू देना स्टार्ट कर देती है पर उसे सफलता कहीं नहीं मिलती इस वज़े से वो फ्रस्टेशन में आ करके अपने बचपन के दोस्ट देवी के साथ बैठ करके पुल पे पीर पी रही होती है कि तभी एक अंकल जो कि उस पुल से गुजर रहे होते हैं उन्हें या लगता है कि मन्नु सुसाइट कर रही है इस वज़े से वो जल्दी से मन्नु के पास पहुँच करके उसका पैर पकड़ लेते हैं और उससे कहते हैं कि वो उसे अपनी जान लेने नहीं देंगे अंकल की मुझसे ये बात सुन करके मन्नु कुछ समझ नहीं पाती कि आखिरकार वो ये बात कह क्यों रहे हैं इस वज़े से मन्नु नीचे उतर करके उन्हें अपनी हालातों के बारे में समझाती है मन्नु की बात सुन करके अंकल को मन्नु काफी ज़्यदा पसंद आती है क्योंकि मन्नु उन्हें अपनी बातों से कन्विंस कर लिया होता है इस वज़े से वो अगले दिन मन्नु को कॉल करके उसे अपनी ओफिस आने को बोलते हैं दरसल उनकी कंपनी कॉंड़म बनाया करती है और फिरहाल उनकी कंपनी की कॉंड़म मार्केट में ज़्यादा बिक नहीं रही होती इस वज़े से उन्हें कोई ऐसा आदमी चाहिए होता है जो की कंपनी की कॉंड़म की सेल्स बढ़ा सके ओफिस पहुचने के बाद वो मन्नु को या बताते हैं कि उनकी कंपनी छत्री बनाने का काम करती है पर इससे पहले कि वो मन्नु को अपनी कंपनी की सारी डेटेज उसे बताते मन्नू उन्हें एडवांस देने को बोलती है ताकि वो अपने घरवालों को दिखा जके कि उसे नौकरी मिल गई है जिस पर वो मन्नू को एडवांस दे देते हैं एडवांस ले करके मन्नू सिधा अपने घर पर आती है और अपने मम्मी पापा को अपने नए जौब की खुसकबरी सुनाती है अगले दिन जब मन्नू अपने ओफिस काम करने जाती है तो उसका बॉस उसे याइब बताता है कि उसे कॉन्डम सेल करना है बॉस की मुँसे ये बाते सुन करके मन्नू इतना ज़्यादा गुस्सा हो जाती है कि वो उसके वहां जॉब करने से मना कर दीती है और वापस घर के तरफ आने लगती है कि तभी रास्ते में उसे अपने साधी का ख्याल आने लगता है कि अगर वो ये जॉब नहीं करेगी तो उसके घर वाले उसकी साधी करुआ देंगे पर उसे कहीं कुछ खास सफलता हाथ नहीं लगती कि तभी एक medical store पर जब वो अपने company का condom बेचने गई होती है तो उसकी नजर वहाँ आए एक बुढ़े आदमी पर पड़ती है जो कि वहाँ आकर के condom खरीद रहा होता है क्योंकि इंडिया में अगर किसी चीज पर सेल लगी होती है तो इंसान उसे जरूर खरीदता है भले उसे उसकी जरूरत हो या नहीं और तभी एक दिन जब मन्नू बस में खड़ी हो करके अपने काम पर जा रही होती है जिसे सुन करके वहाँ खड़े लोग मन्नू पर जोर जोसे हसना स्टार्ट करेते हैं जिसे देख करके मन्नू काफी ज़्यादा सैड हो जाती है पर देवी उससे यह बोलता है कि वो उसकी condom sale करने में उसकी मदद करेगा जिसके बाद देवी मन्नू के साथ घूम घूम करके condom मिचवाना स्टार्ट करवा देता है और फिर एक दिन जब मन्नू अपनी condom का पचार red light area में कर रही होती है कि तब ही उसकी नदर रंजन और उसके डोस पर जा परती है जो कि red light area के building के अंदर जा रहे होते है रंजन को वहाँ देख करके मन्नू उसका पीछा करना स्टार्ट कर देती है जहां वो यह देखती है कि मन्नू वहाँ के एक औरत से पूरी रात performance देने का 11,000 रुपे मांग रहा होता है रंजन की मुँ से ये बात सुन करके मन्नू को यह लगने लगता है कि रंजन एक ठीट लड़का नहीं है और फिर उसी साम मन्नू अपनी पूरी फैमली के साथ माभारत देखने जा पहुंचती है पर वो सौक तब हो जाती है जब वो यह देखती है कि भगवान कृष्ण का रूल कोई और नहीं बलकि रंजन ही कर रहा है इस पर वो अपनी बहन से यह बताती है कि उसने रंजन को रेड लाइट एरिया में देखा था पर मन्नू को अपनी बहन को यह बाते बताते वहाँ उपस्थेत कुछ लोग सुल लेते हैं जिस वज़े से यह बात वहाँ आग की तरफ फैल जाती है और वो लोग मभारत को बंद करने को कहते हैं क्योंकि एक असली लड़का भगवान कृष्ण का रूल करे यह उन्हें साब बरदास नहीं था इस पर रंजन उनसे यह पूचता है कि आखिरकार उन्हें यह बात बताई किसने है कि मैं रेड लाइट एरिया में गया था इस पर वहाँ के लोग यह बताते हैं कि मन्नू ने उन्हें यह बात बताया है इस पर रंजन उनसे यह कहता है कि मैं तो बस वहां माता के जगराता की booking करने गया था और इतना क्या करके वो वहां से चला जाता है जिसके बाद अगली सुबह मन्नू रंजन के पास आ करके उससे अपनी की हुई गलतियों की माफि मांगती है और उससे कहती है कि इस बार की होली वो उसके वहाँ आकर मनाए और फिर होली वाले दिन मन्नू और रंजन एक दूसरे के साथ खूब होली खेलते है जिसे देख करके हमें ये साफ मालूम चल जाता है कि वो दोनों एक दूसरे से प्यार करने लगे हैं और फिर उसी साम मन्नू की मा को उनके घर पर condoms के कई सारे डबे पड़े मिलते हैं जिस पर वो अपनी बाकी की लड़कियों से या पूछ रही होती है कि आखिरकार ये घर में कैसे आया कि तभी वहाँ मन्नू आ जाती है और उनसे बताती है कि ये उसका है क्योंकि वो एक condom बनाने वाली company में काम करती है मन्नू की मुझे ये बाते सुन करके उसकी मा को पहले तो ये बात हजमी नहीं होती कि उनकी बेटी market में condom बेचने का काम करती है पर मन्नू के समझाने के बाद वो इस बात को समझ जाती है ये condom बेचना भी एक काम ही है और इसमें कोई बुराई नहीं है और फिर थोड़े दिनों बाद रंजन के घर वाले मन्नू को देखने आप पहुंचते हैं ताकि वो उनकी साधी की बात पक्की कर सकें पर रंजन के घर वालों को ये बात पता नहीं होती है कि मन्नू एक condom बनाने वाले कंपनी में सील्स एक्जेक्योटिव का काम करती है इस वज़े से वो इस साधी को हा कह देते हैं जिसके बाद उन दोनों की साधी हुटाती है और सब को सही सही चलने लगता है कि तभी एक दिन जब रंजन अपने पापा के साथ अपने दादा का आ muffin चेक्क करवा करके घर जा रहा होता है कि तभी उसके पापा की नजर मनू पे जा परती है मनू को किसी दूसरे आर्मी के बाइक पे बैठा देख करके रंजन के पापा उसे मन्नू का पीछा करने को बोलते हैं जहां पीछा करते करते वो उस कॉर्णडम मनाने वाली कंपनी में जा पहुंचते हैं जहां मन्नू काम किया करती है मन्नू को एक कॉर्णडम कंपनी के अंदर काम करता देख करके वो गुस्टे से वापस घर आ जाते हैं और रंजन को सुनाना इस्टार्ट कर देते हैं कि तभी वहां मन्नू आ जाती है और उनसे यह बोलती है कि अगर आप लोगों को इस जॉब से प्रॉब्लम है तो मैं इस जॉब को छोड़ देती हूँ मन्नू की मुँसे ये बात सुन करके रंजन के पापा का मूर एकदम सांथ हो जाता है और सब कुछ बैक टो नॉर्मल हो जाता है पर जो कि मन्नू एक पढ़ी लिखी लड़की होती है और उसे घर पर बैठना बिलकुल भी पसंद नहीं होता इस वज़े से वो डब्बे बनाने वाली कंपनी को जोईन कर लेती है और वहाँ सेज्स एक्जिकूटिफ पर काम करना स्टार्ट कर देती है कि तभी एक दिन जब वो प्रमोशन का काम करके घर निकल रही होती है कि तभी एक आंटी उसकी पस आका के उससे यब बोलती है कि वो उनकी लड़की को भी अपने साथ काम पर रख ले ताकि इसी बाने वो कुछ काम भी सीख लेगी और दो पैसे भी कमा लेगी जिस पर मन्नू मान जाती है और पूजा को अपने साथ काम पर रख लेती है पर फिर कुछ दिनों के बाद से पूजा काम पर आना बंद कर देती है जिस पर जब मन्नू अपने साथ काम करें दूसरी लड़की से पूजा के बारे में पूछती है तो वो बताती है कि पूजा का उन्हें वहाँ से जाता देख करके पूजा और उसकी मा मन्नू से रिक्वेस्ट करती है कि वो कुछ ना बोले जिस पर मन्नू मान जाती है और फिर एक दिन काम के सिलसले से जब मन्नू बहार जा रही हूँती है कि तभी बस स्टेंड पे उसे पूजा की मा दिखाई देती है जिस पर वो जा करके उनसे पूजा के बारे में पूछती है जिस पर उसकी मा मन्नू से या बताती है कि पंचायत वालों की बातों में आकर के पूजा ने बच्चा गिरवा दिया जिस वज़े से उसकी पुरी सरीर में इंफेक्शन फैल गया और पूजा की मौत हो गई अपने किसी जानने वाले की मौत की खबर सुन करके पूजा बहुत ज्यादा सौख हो जाती है इस वज़े से वो यह डिसाइड करती है कि वो अपना पुराना जौब ही जोईन करेगी और इस बार वो औरतों को जागरुक करेगी कि बिना प्रोटेक्शन के प्यार नहीं इस वज़े से वो दुबारा से लिटल अमरिला कंपनी में जा करके अपने पॉस और वहां के वरकत से या बूलती है कि उन्हें पुरे सहर में कैम्पेंच चलाना होगा ताकि एबोस्टन से होने वाली दिक्कतों का सामना औरतों को ना करना पड़े और वो प्यार करती समय अप इसका उन पर बुरा असर पड़ेगा पर मन्नु ने ये कहकर चुप करा दिती है कि अगर उन्हें इस काम में कोई बुराई लग रही है तो वो उसे बताएं और जिस दिन वो उसे इस काम की बुराई उसे बता देंगे तो वो ये जौब खुद छोड़ देगी और इतना ब बूलती है कि पहले होती है बस नौकरी थी पर अब ये मेरी जिम्मदारी है और इतना कहने के बाद मन्नु रंजन से ये बूलती है कि पहली बार लाइफ में तुमसे साधी करके रिग्रेट हो रहा है क्योंकि जो आदमी खुद का स्टैंड नहीं ले सकता वो अपनी बीवी का स्टैंड क्या ही लेगा मन्नु की ये बात रंजन को तीर की तरह जा लगती है और वो मन्नु से बात करना बंद कर देता है पर अपनी पापा के साथ वकील के पास जा करके डिवोस पिपर तयार करवा लेता है पर इन तमाम आपसी मुटाओं के बीच रंजन मन्नु से मैं तुम्हारा हमेशा साथ दूंगा और फिर डिवोर्स के लिए जब वो दोनों जच के सामने पेस होते हैं तो उन दोनों में से कोई भी जच को वैलिड रिजन नहीं दे पाता कि आखिरकार वो दोनों एक दूसरे को डिवोर्स क्यों दे रहे हैं इस वज़े से जच उन्हें 6 मेनों का समय देता है ताकि वो आपसी मद्भेद खत्म कर ले नहीं तो 6 मेने बाद उन दोनों की तलाख हो जाएगी और अब मन्नू अपनी कॉंड़म को लार्जर ओडियन्स तक पहुचाने और उनमें जागुकता फैलाने के लिए अपनी कॉंड़म का एड़ सूट करवाती है जहां वो लोगों को यह बताती है कि कॉंड़म प्लेजर के लिए नहीं बलकि प्रोटेक्शन के लिए यूज़ करो मन्नू की ये बात पुरे देश में आग की तरफ फैल जाती है जिस वज़े से हर निउस चैनल पे मन्नू ही चाई होती है और अब मन्नू की इस कॉर्णनम यूज़ करो जागुकता अभियान में दीरे दीरे करके और भी औरते उसके साथ जोडनाई स्टार्ट कर देती है और फिर वो दिन भी आ जाता है जिस दिन परधाने की चुनाओ की काउंटिंग होनी होती है जहां उन्हें यह पता चलता है कि वो चुनाओ जीत गए है पर जब मंजपरी उन्हें यह बताए जाता है कि उनके इस जीत में श्रे उनकी भव मन्नू का है ये बात उन्हें बिल्कुल भी पसंद नहीं आती और वो गुस्चे से वापस अपने घर आ जाते हैं और रंजन से उस डिवोस पेपर पर साइन करने को बोलते हैं पर रंजन डिवोस पेपर पर साइन करने से मना कर देता है और अपने पापा से बोलता है कि आपका इगो इतना बड़ा हो गया है कि आपको सिर्फ अपनी पड़ी होती है कभी दूसरे कोई बारे में सोचा ही नहीं अपने बेटे की मूँ से ये बाते सुन करके वो उसे और मन्नू को इस घर से हमेशा हमेशा के लिए बाहर जाने को बोलते हैं जिस पर रंजन मन्नू को लेकर के वहाँ से चला जाता है, कि इतने पही रंजन की बहन जो की पेट से होती है, उसकी पेट में चोरो से दर्ध होना स्टार्ट हो जाता है, जिस पर वो फॉरण उसे हॉस्पिटल लेकर जाते हैं, जहां डॉक्टर उनके दमाद को या बोलता है, कि आपको मैंने पहले ही बता रखा था, कि आपकी बीवी का पच्चादानी कम जोड़ है, और इससे पहले भी आपकी बीवी का दो बार एबॉस्वन हो चुका है, फिर भी आप उसके जान की साथ खेल रहे हैं, डॉक्टर के मुँसे ये बात सुन करके, रंजन के पापा अपने दमाद पे इतना ज़्यादा गुस्सा हो जाते हैं, कि वो उसका कॉलर पकड़ करके, उससे यह बोलते हैं, ये अगर मेरी बेटी को कुछ हुआ, तो मैं तुम्हें यहीं पर जिन्दा गार दूँगा, ये सुन करके, रंजन के दादा जी अपने बेटी से यह बोलते हैं, कि यही तो इतने दुन से मन्नू हम सभी को समझाने की कोशिस कर रही है, कि प्यार करते वक्त प्रोटेक्शन का इस्तमाल करें, पर तुम सब को कुछ समझ ही नहीं आता, और फिर कुछ समय बाद, डॉक्टर उनसे यह बूलता है, कि अब मा और बच्चे दोनों खत्रे से दूँग है, ये सुन करके, वहां मौजूद सभी लोग खुस हो जाते हैं, जिसके बाद से, रंजन के पापा मन्नो के कंपनी में जा करके, उससे अपनी गलतियों की माफी मांगते हैं, और उसे वापस अपने साथ घर चलने को बोलते हैं, और ये मुवी यहीं पे खत्म हो जाती है, तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, आपको मेरी जनहित में जारी मुवी की एक्स्प्रिनेशन कैसी लगी, कॉमेंट सेक्शने बताना ना भूले, और अगर आपको मेरी जनहित में जारी मुवी की एक्स्प्रिनेशन पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक करके जाना ना भूले, चैनल पे नई है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले ताकि मुझे ऐसी ही मोटिवेशन मिलती रहे और मैं आप सब के लिए अच्छी से अच्छी वीडियोस लाता रहूं